हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Star Line coaching centre में। तो प्राकृतिक आपदा का एक परिचय, इसका हम आज लोग टोटल objective करेंगे। आपदा प्रबंधन का आज जितना objective है सभी हम लोग आज देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जितने भी प्यारे बच्चे वीडियो को देख रहे हैं, एक बार लाइक कर दीजिए वीडियो को और अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर ज़रूर कर दीजिए। और जो भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए है कि सुनामी का प्रमुख कारण क्या है। सुनामी जो है उसका प्रमुख कारण क्या है? आप लोग का इसका आंसर दिख रहा होगा, बाकी का आंसर आप लोग को नहीं दिखेगा। समुद्र में भूकंप आना या फिर स्थलीय क्षेत्र में कंपन आना, तो द्वीप पर भूकंप आना, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर देखिए राइट हो जाएगा ए नंबर, समुद्र में भूकंप का आना। चलिए दूसरा नंबर की ओर आइए। दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन मानव जनित आपदा नहीं है? आतंकवाद है, रेल दुर्घटना है, सुनामी है या सांप्रदायिक दंगे। मानव जनित आपदा नहीं है, मानव जनित यानी कि क्या पूछ रहा है, मानव जनित नहीं है यानी कि यह होगा प्राकृतिक आपदा। प्राकृतिक आपदा, तो इसमें से प्राकृतिक आपदा आपको क्या कौन लग रहा है? आतंकवाद जो है मानव के द्वारा होगा, रेल दुर्घटना किसके द्वारा? मानव के द्वारा, सुनामी मानव के द्वारा आएगा नहीं। और सांप्रदायिक दंगे मतलब दो धर्मों के बीच जब लड़ाई झगड़ा हो जाता है तो उसी को कहते हैं सांप्रदायिक। तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़िए तीन नंबर की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है कि इनमें कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है, यानी कि मानव जनित आपदा अवरी पूछ दिया, मानव जनित आपदा। सुन, सुनामी जो है क्या है? प्राकृतिक आपदा। बाढ़ प्राकृतिक आपदा। भूकंप मानव के द्वारा लाया जाता है? नहीं। आतंकवाद, तो आतंकवाद कौन रहता है? मानव रहता है। तो यह कौन सी हो जाएगा? इसका आंसर डी नंबर। आगे बढ़ते हैं तीन नंबर की ओर। तीन नंबर की ओर है कि चार नंबर देखिए, इनमें से कौन मानव जनित आपदा नहीं है। अब ये पूछा प्राकृतिक आपदा के बारे में, मानव जनित आपदा नहीं है यानी कि प्राकृतिक आपदा पूछ रहा है। तो सांप्रदायिक दंगे यानी कि दो धर्मों के बीच जब लड़ाई झगड़ा होता है तो उसी को कहते हैं सांप्रदायिकता।
आतंकवाद, आतंकवाद किसके द्वारा होता है? मानव के द्वारा ही होता है, मानव लोग ही आतंकवाद रहता है। रेल दुर्घटना, तो और डी में है इनमें से कोई नहीं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है, तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं जो है प्राकृतिक आपदा, मानव जनित आपदा नहीं है। यानी कि प्राकृतिक आपदा के बारे में पूछ रहा था। पाँच नंबर की ओर, महाराष्ट्र में भूकंप आना का मुख्य कारण क्या था? अधिक रेल परिचालित होना, वृक्षारोपण आंदोलन या शहरीकरण या कोयला बांध का निर्माण। महाराष्ट्र में भूकंप आने का मुख्य कारण क्या था? मतलब इसमें प्रत्यक्ष रूप से कारण जो था कोयला बांध का निर्माण करना। <clears throat> छः नंबर की ओर आइए। छः नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है, यानी कि पूछ रहा है कौन मानव जनित आपदा है। बाढ़ जो है प्राकृतिक आपदा है, हिंसा जो है हिंसा और भूकंप और सुखाड़। तो भूकंप क्या है? प्राकृतिक है, और सुखाड़ क्या है? प्राकृतिक है। हिंसा जो है वह मानव के द्वारा होता है, तो इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। सात नंबर की ओर आइए। सात नंबर क्वेश्चन है कि सुनामी किस भाषा का शब्द है? हिंदी का, अंग्रेजी का, जापानी का, अरबी का। सुनामी किस भाषा का शब्द है? तो यह जो है जापानी शब्द है। आगे बढ़िए आठ नंबर की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में सर्वप्रथम भूकंप कब आया था? 1934 में, 1904 में, 2008 में या उन्नीस सौ संतानवे में। तब बिहार में जो सर्वप्रथम भूकंप आया था वह 1934 ईस्वी में आया था। कब आया था? 1934 ईस्वी में। आगे बढ़िए दस नंबर की ओर। दस नंबर क्वेश्चन है, भूकंप किस प्रकार की आपदा है? महामारी आपदा है, जलीय है, प्राकृतिक है, वायुमंडलीय है। तो भूकंप जो है वह प्राकृतिक आपदा है। भूकंप किसके द्वारा आता है? प्राकृतिक के द्वारा, मतलब यह खुद से आता है, तो इसी को कहते हैं भूकंप। मतलब भूकंप में क्या होता है? धरती का कंपन होता है। तो भूकंप जो लाता है मानव लाता है नहीं, तो यह जो है प्राकृतिक आपदा है। और जितने भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर कर दीजिए। और जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए देखिए दस नंबर में इनमें कम विनाशकारी आपदा कौन है? मतलब इनमें से आपको कौन लग रहा है जो कम क्षति पहुंचाता है? भूस्खलन, सुनामी, बाढ़ और सुखाड़। तो बाढ़ और सुखाड़ जब होता है तो बहुत ज़्यादा जान माल की क्षति होती है। क्या है सुनामी में भी बहुत ज़्यादा ही क्षति है। भूस्खलन मतलब भूस्खलन में थोड़ा कम क्षति होती है, विनाशकारी मतलब कम होता है और इसमें क्षति जो है कम होती है, इसीलिए इसमें सबसे कम विनाशकारी आपदा जो है वह भूस्खलन होगा। आगे देखिए ग्यारह नंबर की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है कि बंगाल की खाड़ी का चक्रवात किन महीनों में भयानक होता है? मई जून में, जून जुलाई में, अगस्त सितंबर में, अक्टूबर नवंबर में। बंगाल की खाड़ी का चक्रवात किन महीनों में भयानक होता है? इसका आप लोग आंसर दीजिए। तो यह जो है हो जाएगा अक्टूबर और नवंबर महीना में बहुत भयानक चक्रवात रहता है। आगे देखिए बारह नंबर की ओर। बारह में भोपाल गैस त्रासदी किस प्रकार की आपदा थी? प्राकृतिक आपदा, मानव जनित आपदा, वायुमंडलीय आपदा या इनमें से कोई नहीं। भोपाल गैस त्रासदी किस प्रकार की आपदा थी बताइए तो। तो इसका हो जाएगा मानव जनित आपदा था। कौन मानव जनित आपदा था? मानव जनित। तेरह में देखिए, तेरह नंबर में है कि सुनामी क्या है? एक ज्वालामुखी पहाड़ है, या वर्षा ऋतु में नदियों में बाढ़ आना, या सूर्य की भीषण गर्मी है, या विनाशकारी समुद्र लहर है। तो समुद्र में क्या होता है? लहर उठता है समुद्र में। कहाँ उठता है? समुद्र में लहर जो आता है उसी को कहते हैं सुनामी। तो सुनामी में विनाशकारी समुद्री लहर है। आगे बढ़िए चौदह नंबर की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें कौन क्षेत्र भूस्खलन से अधिक प्रभावित होता है? जम्मू काश-, कश्मीर और उत्तराखंड, या उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, झारखंड या फिर मध्य प्रदेश। तो इसमें सबसे ज़्यादा भूस्खलन से जो प्रभावित क्षेत्र है वह जो है कौन है? तो वह कश्मीर और उत्तराखंड है। इसमें भूस्खलन इस क्षेत्रों में ज़्यादा देखने को मिलता है। आगे बढ़िए पंद्रह नंबर की ओर। पंद्रह नंबर में है कि इनमें कौन भारत का सुख सूखा क्षेत्र माना जाता है? इनमें कौन भारत का सूखा क्षेत्र माना जाता है? पूर्वी राजस्थान, या पूर्व मध्य प्रदेश या कर्नाटक का पठारी क्षेत्र या इनमें से सभी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह डी नंबर हो जाएगा, इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं सोलह नंबर की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है कि भूकंप का मापन किसके द्वारा होता है? भूकंप का मापन मतलब भूकंप जो मापा जाता है वह किसके द्वारा मापा जाता है? सिस्मोग्राफ द्वारा, फोकस द्वारा या रिक्टर स्केल द्वारा या सुनामी द्वारा? तो भूकंप मापा जाता है किसके द्वारा? रिक्टर स्केल के द्वारा मापा जाता है। आइए बीस नंबर, सत्रह नंबर की ओर। सत्रह नंबर में है कि इनमें कौन मानव जनित आपदा है? मानव जनित आपदा पूछ रहा है, सांप्रदायिक दंगे, आतंकवाद, महामारी या इनमें से सभी। तो सांप्रदायिक दंगे भी क्या है? मानव जनित आपदा है, आतंकवाद मानव जनित है, महामारी भी आतंक। तो इस डी में नंबर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अट्ठारह नंबर की ओर आइए। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि प्राकृतिक आपदा किसे कहते हैं? निम्नलिखित विकल्पों और में कौन सबसे अधिक सही माना जाएगा? धनी वृष्टि होना या नदी का बांध टूटना या धन जन को व्यापक हानि पहुंचाने में आकर्षित दुर्घटना या सूरज का ता, ताप अधिक प्राप्त होना। तो अट्ठारह का आंसर हो जाएगा सी नंबर, धन जन की व्यापक हानि पहुंचने पर आकस्मिक दुर्घटना। आगे देखिए, ये देखिए हो गया टोटल हम लोग का क्या चीज़ का, प्राकृतिक आपदा एक परिचय का। अब देखिए इसके आगे हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। प्राकृतिक आपदा का परिचय हो गया, अब आगे की क्वेश्चन देखते हैं। इसके आगे जो है बाढ़ और सूखा है। अब हम इसका objective देखेंगे, बाढ़ और सूखा का objective देखेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन इसका है, सुखाड़ यानी कि सूखा किस प्रकार की आपदा है? प्राकृतिक आपदा है, मानव मानवीय आपदा है, सामान्य आपदा है या इनमें से कोई नहीं। आप लोग वीडियो को जो अभी तक लाइक नहीं किए हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल नए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और आप लोग अपने दोस्तों मित्रों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए ताकि वो भी अच्छे से बोर्ड एग्जाम में तैयारी अच्छे से अच्छे स्कोर कर सके।
तो इसका आंसर हो जाएगा सुखाड़ जो है यानी कि सूखा किस प्रकार की आपदा है? प्राकृतिक आपदा है, मानवीय आपदा है, सामान्य आपदा है या इनमें से कोई नहीं। तो ए बी सी डी में आप लोग आंसर दीजिए। इसका आंसर आप लोग को दिख रहा है, तो इसका आंसर क्या चीज़ हो जाएगा? प्राकृतिक आपदा हो जाएगा। दूसरा नंबर की ओर आइए। दूसरा नंबर में निम्नलिखित में किस नदी को बिहार का शोक नदी कहा जाता है? गंगा नदी को, गंडक नदी को, कोसी नदी को, पुनपुन नदी को। तो बिहार का शोक नदी जो कहा जाता है कोसी नदी को कहा जाता है। आगे देखिए तीन नंबर की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन है कि नदियों में बाढ़ आना का प्रमुख कारण क्या है? जल की अधिकता, नदी की तली में अवसाद का जमाव या वर्षा का ना होना या इनमें से कोई नहीं। तो नदियों में बाढ़ आने का प्रमुख कारण क्या है? जब जल क्या हो जाएगा? अधिक हो जाएगा, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। आगे देखिए चार नंबर की ओर। चार नंबर क्वेश्चन है कि बाढ़ क्या है? प्राकृतिक आपदा है, मानव जनित आपदा है, सामान्य आपदा है या इनमें से कोई नहीं। तो बाढ़ जो आता है किसके द्वारा आता है? अपने से आता है, तो यह क्या हो जाएगा? प्राकृतिक आपदा। पाँच नंबर की ओर आइए। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि बाढ़ से सबसे अधिक हानि होता है फसलों को, पशुओं को, भवनों को, उपयुक्त सभी को। तो बाढ़ से किसका हानि होता है? तो बाढ़ से जो हानि होता है उपयुक्त में से सभी को होता है। मतलब फसल का भी हानि होता है, पशु का भी हानि होता है, भवन का मतलब घर उर का भी क्या होता है, हानि होता है कि नहीं। बिहार का कौन सा क्षेत्र बाढ़ग्रस्त क्षेत्र है? मतलब बिहार में भी बाढ़ग्रस्त क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? पूर्वी बिहार में, दक्षिणी बिहार में, पश्चिमी बिहार में या उत्तरी बिहार में? तो बिहार में बाढ़ जो ग्रस्त क्षेत्र है वह उत्तरी बिहार है। कौन बिहार है? उत्तरी बिहार। सात नंबर की ओर आइए। सात नंबर में कृषि सुखाड़ होता है। कृषि सुखाड़ किसमें होता है? जल के अभाव में, मिट्टी के नमी के अभाव में, मिट्टी के क्षय के कारण या मिट्टी की लवणता के कारण। तो इसका आंसर हो जाएगा जल के अभाव के कारण जो है कृषि क्या होता है? सुखाड़ होता है। आगे देखिए, सूखने की बचाव का एक प्रमुख तरीका क्या है? मतलब सूखे से बचाव के लिए प्रमुख तरीका क्या चीज़ है? वर्षा जल को संग्रह करना या नदियों के आसपास को जोड़ देना या बाढ़ की स्थिति को उत्पन्न करना या इनमें से कोई नहीं। तो जब वर्षा जल को क्या करेंगे हम लोग? संग्रह करेंगे। वर्षा जल को संग्रह करेंगे यानी कि जमा करेंगे।
क्या चीज़ करेंगे? जमा करेंगे। तो ये बाद में इसको क्या करता है, खेत को सिंचाई कर सकते हैं कि नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, वर्षा जल को संग्रह करना। नौ नंबर की ओर आइए। बिहार में, बिहार की बड़ी त्रासदियों में से एक कौन है? भूस्खलन, चक्रवात, बाढ़ और सुखाड़। तो बिहार की त्रासदियों में से कौन एक है? तो यह जो है बाढ़ है। क्या चीज़ है? बाढ़। दस नंबर की ओर आइए। दस नंबर में है कि सूखे के लिए जिम्मेदार कारक कौन है? सूखे के लिए कौन है जिम्मेदार, कौन होता है? बाढ़ होता है कि भूकंप होता है कि वर्षा की कमी होता है या ज्वालामुखी होता है? तो जब सुखाड़ होगा तो सुखाड़ कब होगा? जब वर्षा में क्या होगा? कमी होगा। अधिक होगा तो बाढ़ और कमी होगा तो सुखाड़। तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखिए ग्यारह नंबर में, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि कुशा, कुसहा तटबंध किस नदी पर है? गंडक नदी पर, कोसी नदी पर, दामोदर नदी पर या गंगा नदी पर? तो कुसहा तटबंध किस नदी पर है? तो वह गंगा नदी पर है। आगे देखिए बारह नंबर की ओर। बारह नंबर में भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर, कृष्णा नदी पर, कावेरी नदी पर या सतलज नदी पर? तो भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पे है? तो वह जो है कहाँ है? सतलज नदी पर। कौन नदी पर? सतलज नदी पर। आगे देखिए तेरह नंबर की ओर। तेरह नंबर में है कि पश्चिम बंगाल में बाढ़ की विभीषिका वाली कौन नदी है? दामोदर है, महानदी है, गंगा नदी है, कोसी नदी है। तो तेरह का आंसर हो जाएगा ए नंबर, दामोदर नदी। आगे देखिए चौदह नंबर की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन राज्य सूखे से सर्वाधिक ग्रस्त रहता है? पंजाब, उत्तराखंड, बिहार, गुजरात। तो सूखे से सर्वाधिक ग्रस्त जो रहता है वह गुजरात रहता है। कौन राज्य रहता है? गुजरात। सोलह नंबर में देखिए, पंद्रह नंबर में कि बिहार के कितने जिलों में आपदा कार्रवाई केंद्र स्थापित करने की योजना की योजना है? अड़तीस, तीस, पंद्रह या फिर सात। तो बिहार में जिलों में आपदा कार्रवाई केंद्र की स्थापना करने की अड़तीस को है।
सोलह नंबर की ओर देखिए, सोलह नंबर में है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के जाड़े के दिनों में बाढ़ से ग्रस्त होने की आशंका होती है? मतलब ठंडी में कौन सा क्षेत्र ग्रस्त होने की आशंका रहती है बाढ़ से? केरल, क्या चीज़ है? केरल, तमिलनाडु, बिहार, असम। तो यह जो है तमिलनाडु की आशंका होती है। आगे देखिए, सतलज नदी पर कृत्रिम जलाशय बनाया बनाया गया है। सरदार सरोवर का, पंत सागर का या गोविंद सागर का या नागार्जुन सागर का? तो इसका आंसर दीजिए, तो इसका आंसर हो जाएगा गोविंद सागर का। आगे देखिए अट्ठारह नंबर की ओर। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन का प्रमुख घटक कौन है? स्थानीय प्रशासन या स्वयंसेवी संगठन या गांव मोहल्ले के लोग या ये सभी? तो क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा। उन्नीस नंबर की क्वेश्चन है, सूखे की स्थिति किस प्रकार की आती है? अचानक, पूर्व सूचना के अनुसार, धीरे धीरे या इनमें से कोई नहीं। तो सूखा के असर जो करता है वह धीरे धीरे नहीं आता है कि एक ही बार में पता चल जाता है कि इस बार सुखाड़ हो जाए। जब धीरे धीरे पानी नहीं पड़ना शुरू होता है तो क्या लगता है कि अब सुखाड़ की आशंका है। बिहार में कितने, कितनी जमीन पर बहुउद्देशीय सामुदायिक भवन यानी कि निर्माण की योजना है? चार हजार वर्ग फीट या फिर चालीस हजार वर्ग फीट या चार सौ वर्ग फीट या चार फीट वर्ग, चार वर्ग फीट। तो इसका आंसर हो जाएगा चार हजार वर्ग फीट। आइए देखिए इक्कीस नंबर की ओर। इक्कीस नंबर में है कि कृषि यानी कि सूखा से बचने का सर्वोत्तम उपाय क्या है? शिक्षा का प्रचार प्रसार करना या जल संसाधनों का वैज्ञानिक विकास करना या तालाबों को जल पूर्ति करना या नदियों के मार्ग को बदल बदल कर उसे सूखाग्रस्त क्षेत्र लाना। तो इसका आंसर क्या चीज़ हो जाएगा? डी नंबर, नदियों को मार्ग को बदलकर सूखा क्षेत्रों में लाना। आगे देखिए बाईस नंबर में, बाईस नंबर में आपदा प्रबंधन किसे कहते हैं? आपदा प्रबंधन किसे कहते हैं? भूकंप को रोकना या सुनामी को उत्पन्न नहीं होने देना या प्राकृतिक आपदाओं के दुष्परिणामों को कम करने का उपाय किया जाना या स्वच्छ पेयजल का प्रबंध करना। तो बाईस का जो आंसर हो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा, प्राकृतिक आपदाओं के दुष् दुष्परिणामों को कम करने का उपाय करना। आगे देखिए तेईस नंबर की, तेईस नंबर क्वेश्चन कहता है कि बाढ़ प्रबंधन में किस बात पर सबसे अधिक ध्यान देना चाहिए? नदी के जल को दूषित कर से बचा बचाना, या फिर नदी के दोनों ओर तटबंधों का निर्माण कर निर्माण होना, या नदी पर मजबूत पुल बनाना, या फिर नदी के दोनों ओर घनी बस्तियों को बसाना। तो इसका आंसर हो जाएगा नदी के दोनों ओर तटबंधों का निर्माण होना। चौबीस में आइए कि नदी के जल ग्रहण क्षेत्र में वृक्षों के रहने से लाभ होता है, मतलब क्या लाभ होता है? जल जल जलावन की लकड़ी की प्राप्त होती है, पशुओं की चारा मिलता है, प्राकृतिक सौंदर्य बढ़ता है, या बादल आकर्षित होता है और वर्षा जल की संभावना बढ़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर कि बादल आकर्षित होती है और वर्षा जल की संभावना बढ़ती है। आपदा के समय कौन सी समस्या संचार में बाधा बाधित होती है? मोबाइल टावरों तथा ट्रांसमिशन टावरों का टूटना, लड़कों सड़कों का जहाँ तहाँ ध्वस्त होना, या फिर समय पर विदेश से धन की ना प्राप्ति होना, या महामारी फैलना। तो इसका आंसर मोबाइल टावरों ट्रांसमीटर को टावरों का टूटना। तो ये हम लोग देख लिए बाढ़ और सूखा का, क्या चीज़ का? बाढ़ और सूखा वाला देख लिए हम लोग टोटल objective. अब इसके आगे देखते हैं। अब हम लोग जो है तीन नंबर में मतलब भूकंप और सुनामी देखेंगे, भूकंप और सुनामी का objective. तो चलिए इसका स्टार्ट करते हैं। और जितने भी प्यारे बच्चों वीडियो को देख रहे हैं, जितने भी प्यारे बच्चे वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर ज़रूर कीजिए। और जो भी बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए इसका आंसर क्या जी, पहला देखिए क्वेश्चन है कि सुनामी किस स्थान पर आता है। सुनामी जो आता है किस स्थान पे आता है? स्थल पर, समुद्र में, आसमान में, या कोई नहीं। तो सुनामी जो आता है कहाँ आता है? समुद्र में आएगा। सुनामी जो है कहाँ आता है? समुद्र में आता है। कहाँ? समुद्र में आता है। कहाँ आता है? समुद्र में आता है। आगे देखिए दो नंबर क्वेश्चन है। दो नंबर में है कि महासागर के तली पर होने वाले कंपन किस नाम से जाना जाता है? भूकंप के, चक्रवात के, सुनामी से, या कोई नहीं। तब महासागर के तली पर होने वाले भूकंप जो है किस नाम से जाना जाता है?
तो वह जो है सुनामी के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए तीन नंबर में, तीन नंबर क्वेश्चन है कि भूकंप से पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाली सबसे पहली तरंग को किस नाम से जाना जाता है? पी तरंग, एस तरंग, एल तरंग या टी तरंग? तो यह जो है पी तरंग के नाम से जाना जाता है। कौन तरंग से? पी तरंग से। आगे देखिए चार नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में कौन भूकंप का सर्वाधिक संवेदनशील नगर है? निम्न में कौन भूकंप का सर्वाधिक संवेदनशील नगर है? देहरादून, रांची, हैदराबाद, चेन्नई। तो भूकंप का सर्वाधिक संवेदनशील नगर कौन है? तो देहरादून है। आगे देखिए पाँच नंबर की ओर। पाँच नंबर क्वेश्चन है कि 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भय-, भयंकर सुनामी आया था? पश्चिमी एशिया में, प्रशांत महासागर में या अटलांटिक महासागर में या फिर बंगाल की खाड़ी में? तो यह जो है सबसे भयानक भूकंप जो आया था विश्व में वह जो है बंगाल की खाड़ी में आया था। छः नंबर की ओर आइए। छः नंबर में है कि भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप आया था 1934 में, 1948 में, 1967 में या 1990 में। तो भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप जो आया था 1934 ईस्वी में आया था। आगे देखिए सात नंबर की ओर। सात नंबर क्वेश्चन है कि भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा, कहा जाता है? भूकंप के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा जाता है? भू भूकंप केंद्र, अधिकेंद्र या फिर अनुकेंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो इसको जो कहा जाता है अधिकेंद्र कहा जाता है। आगे देखिए आठ नंबर की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन है कि भूपटल के नीचे का वह स्थान जहां भूकंप का जन्म होता है क्या कहलाता है? भूकंप केंद्र, अधिकेंद्र या अनुकेंद्र या इनमें से कोई नहीं। तो भूकंप के नीचे का वह स्थान जहां भूकंप का जन्म होता है क्या कहलाता है? तो यह जो कहलाता है भूकंप केंद्र कहलाता है। क्या चीज कहलाता है? भूकंप केंद्र कहलाता है। नौ नंबर की ओर है ये। नौ नंबर में निम्नलिखित में से सुनामी का मुख्य कारण क्या है? समुद्री का भूकंप होना या ज्वार भाटा या समुद्री का जल का बढ़ना या जहाजों का आगमन होना। तो समुद्र में भूकंप आना, कौन सी आना? समुद्र में कंपन आना यानी कि भूकंप आना। दस में है कि सबसे खतरनाक तरंग कौन है? पी तरंग है, एस तरंग है, एल तरंग है या पी तरंग है? तो सबसे खतरनाक तरंग जो है वह एल तरंग है। कौन तरंग है? एल तरंग। ग्यारह नंबर की ओर है, ग्यारह नंबर में है कि भारत को कितने भूकंपीय क्षेत्र में बांटा गया है? चार, तीन, पाँच, सात। तो भारत को जो है पांच भूकंपीय क्षेत्र में बांटा गया है। आगे देखिए बारह नंबर की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन है कि भूकंप तथा सुनामी से बचाव का इनमें से कौन सा तरीका सही नहीं है? भूकंप के पूर्वानुमान को गंभीरता से लेना या भूकंप निरोधी भवनों का निर्माण करना या गैर सरकारी संगठनों द्वारा राहत कार्य हेतु तैयार रहना या भगवान भरोसे बैठे रहना। तो यह जो है बी नंबर हो जाए, भूकंप निरोधी भवनों का निर्माण करना। तो ये हम लोग टोटल कितने क्वेश्चन देख लिए? इसका बारह क्वेश्चन देखें, मतलब बाढ़ और भूकंप का। किसका देखें? भूकंप और सुनामी का। टोटल बारह क्वेश्चन देखिए। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। चलिए इसमें है जीवन रक्षक आकस्मिक प्रबंधन। जीवन रक्षक आकस्मिक प्रबंधक प्रबंधन। देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है कि बाढ़ के समय निम्नलिखित में से किस स्थान पर जाना चाहिए? जब बाढ़ आता है तो कौन से स्थान पे जाइए जाना चाहिए? गांव के बाहर या ऊंची भूमि के वाले स्थान पर या जहां है उसी स्थान पर या खेतों में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऊंची भूमि पर जाना चाहिए बाढ़ के समय। दूसरा नंबर में है कि मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को पता लगा लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है? दूरबीन का या इंफ्रारेड कैमरा का या हेलीकॉप्टर का या हेली हेलीस्कोप का? तो इसको कहते हैं इंफ्रा इंफ्रारेड कैमरा। आगे देखिए तीन नंबर की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन है कि आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान पर क्या प्राथमिक उपचार करना चाहिए? ठंडा पानी डालना चाहिए, गर्म पानी डालना चाहिए, अस्पताल पहुंचाना चाहिए, इनमें से कोई नहीं। तो इस समय जो है ठंडा पानी डालना चाहिए।
आगे देखिए चार नंबर में, चार नंबर में है कि बस्ती और मकान में आग लगने की स्थिति में क्या क्या करना चाहिए? दरवाजे खिड़की लगाना चाहिए, आग बुझाने की तक इंतजार करना चाहिए, अग्निशामक को बुलाना चाहिए, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, अग्निशामक को बुलाना चाहिए। इसमें चार में यानी कि रक्षा जीवन रक्षक आकाश आकस्मिक प्रबंधन में जो है चार, टोटल चार क्वेश्चन ही था। अब आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए पाँच में जो है आपदा काल में वैकल्पिक संचार व्यवस्था, इसमें देखिए क्या है कि सुदूर संवेदी उपग्रह यानी कि रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट का प्रयोग किस लिए होता है? दूरसंचार के लिए या फिर संसाधनों की खोज के लिए या मौसम विज्ञान के लिए, सभी के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा सभी के लिए। आगे देखते हैं दो नंबर की ओर। दो नंबर में है कि संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या है? सार्वजनिक टेलीफोन, मोबाइल या वॉकी टॉकी या रेडियो। तो इसका आंसर हो जाएगा, चलिए इसका आंसर दीजिए, तो इसका आंसर मोबाइल हो जाएगा। तीन नंबर की ओर आइए। तीन नंबर में है कि सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? केबल का टूट जाना या टावरों का ऊंचाई में कमी होना या संचार टावरों की दूरी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा केबल को टूट जाना। आगे देखते हैं चार नंबर की। चार नंबर में है कि भारत में कितने प्रतिशत भूमि भूकंप से प्रभावित है? सोलह प्रतिशत, छप्पन प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत, चौबीस प्रतिशत। तो यह जो है छप्पन प्रतिशत है। कितना प्रतिशत? छप्पन प्रतिशत। पाँच नंबर की ओर आइए। इनमें से कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? यानी कि मानव जनित आपदा है। कौन जनित? मानव जनित। बाढ़ जो है प्राकृतिक आपदा है, सूखा प्राकृतिक आपदा, भूकंप प्राकृतिक आपदा, आतंकवाद जो है मानव जनित आपदा है, यानी कि प्राकृतिक आपदा नहीं है। छः नंबर में आइए। छः नंबर क्वेश्चन है कि वर्तमान में सबसे अधिक उपयोग देने वाले संसाधन कौन सा है? टेलीफोन, पेजर, मोबाइल या वॉकी टॉकी। तो यह जो है मोबाइल है। अभी सबसे ज़्यादा उपयोग क्या चीज़ का हम लोग कर रहे हैं? तो मोबाइल का कर रहे हैं। मोबाइल अगर जो आपके पास नहीं रहे तो एक मिनट भी आप नहीं रह सकते। मोबाइल के बिना अभी जो है आदमी एक मिनट भी नहीं रहता है बिना मोबाइल के।
तो अभी जो सबसे ज़्यादा वर्तमान में सबसे ज़्यादा उपयोग देने वाले संसाधन जो है वह मोबाइल है। सात नंबर में आइए, सात नंबर में है कि वैकल्पिक संचार संसाधन इनमें से कौन नहीं है? रेडियो संचार, हैम रेडियो या उपग्रह संचार या अंतरिक्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा अंतरिक्ष। आगे देखिए आठ नंबर की सात, इसमें जो टोटल जा सात क्वेश्चन ही था वैकल्पिक आपदा काल में वैकल्पिक संचार व्यवस्था में। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब छः नंबर में है आपदा और सह अस्तित्व। तो इसका हम लोग objective देख लेते हैं। देखिए पहला objective जो है कि भूस्खलन है। भूस्खलन क्या है? प्राकृतिक आपदा है, मानवीय आपदा है, समान आपदा है या इनमें से कोई नहीं। तो भूस्खलन क्या है? प्राकृतिक आपदा है। आगे देखिए निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक आपदा है? आग लगना, आग लगना या बम विस्फोट होना, भूकंप या रासायनिक दुर्घटना। तो भूकंप जो है क्या है? प्राकृतिक आपदा है। आगे देखिए तीन नंबर की, तीन नंबर में है <coughs> है भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? अंडाकार होना चाहिए, त्रिभुजाकार होना चाहिए, चौकोर होना चाहिए, आयताकार होना चाहिए। तो भूकंप संभावित क्षेत्रों में जो है घर जो है कैसा होना चाहिए? तो यह जो है आयताकार होना चाहिए। आगे देखिए चार नंबर में, निम्न में से कौन मानव जनित आपदा है? सांप्रदायिक दंगे, आतंकवाद, महामारी या इनमें से सभी? तो इनमें से सभी। पाँच नंबर की ओर आइए। पाँच नंबर में कृषि सुखाड़ होता है जल के जल के अभाव के कारण, मिट्टी के लव लवणता के कारण, मिट्टी के क्षय के कारण या मिट्टी के नमी के कारण। तो यह जो है जल के अभाव के कारण होती है। आगे देखिए छः नंबर में, छः में है रिंग बांध किसके लिए उपयोग होता है? सूखा के लिए, चक्रवात के लिए, बाढ़ के लिए या सुनामी के लिए। रिंग बांध किसके लिए उपयुक्त होता है? मतलब गोल गोल खेतों में जोत के, तो यह जो है चक्रवात के लिए उपयोग होता है। किसके लिए? चक्रवात के लिए। आगे देखिए सात नंबर में, भूस्खलन वाले क्षेत्रों में ढाल पर मकान का निर्माण क्या है? उचित है, अनुचित है, लाभ लाभकारी है, उपयोगी है। भूस्खलन वाले क्षेत्रों में ढाल ढलान पर मकानों का निर्माण क्या है? उचित है, लाभकारी है। चलिए इसका आंसर आप लोग दीजिए।
और जितने भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर कर दीजिए। और जो भी प्यारे बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो यह जो है क्या होता है, भूकंप भूस्खलन वाले क्षेत्रों में ढलान पर मकान का निर्माण करना क्या होता है, तो वह जो है उपयोगी होता है। क्या होता है, उपयोगी होता है। तो टोटल हम लोग क्वेश्चन भूकंप यानी कि आपदा, मतलब टोटल हम लोग आपदा प्रबंधन का, क्या चीज़ का, आपदा प्रबंधन का टोटल objective हम लोग देख लिए। इससे ज़्यादा objective आप लोग एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा। तो जितने भी प्यारे बच्चे वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर, एक बार आपके पास जितने भी ग्रुप होगा सभी ग्रुप में आप एक बार वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।